गुड आफ्टरनून दोस्तों। हम लोग पढ़ रहे थे अपना geography class six NCERT. अब तक हम लोग पढ़ चुके हैं चैप्टर फोर तक और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा चैप्टर फाइव। ठीक है? इसी ये जो आपके जो चैप्टर है एनसीईआरटी के कई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो अभी तो मोस्टली जो लोग चल, चल रहे हैं यूपी टेट सी टेट वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें ही आपके क्वेश्चन आप पूछे जाते हैं इसमें से। तो अगर जो भी प्रिपरेशन आप कर रहे हैं तो इसको देखें। इसी में से हम नोट्स बनाते हुए चलेंगे, इसको समझते हुए और इसी यहाँ से नोट्स बनाते हुए चलेंगे, क्योंकि क्वेश्चन कहीं से कुछ भी आ सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप पहले अध्याय में पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहाँ जीवन है। यस, पृथ्वी पर क्या है बच्चों? जीवन है। और बच्चों, दोस्तों, आप जो भी हो, ठीक है, तो पृथ्वी पर जीवन है। यहाँ मानव यहाँ जीवित रह सकता है। क्यों रह सकता है? क्योंकि जीवन के लिए आवश्यकता है तो भूमि, जल और हवा पृथ्वी पर ही मौजूद है। मतलब पृथ्वी हमारा एक ऐसा प्लेनेट है जहाँ पे हमारे जीवन जीने के जो सारी चीज़ें हैं वो यहाँ पे पाई जाती हैं। पृथ्वी की सतह ऐसी है जिसमें पर्यावरण के तीन प्रमुख घटक आपस में मिलते हैं। कौन कौन से मिलते हैं अभी आप देखेंगे इसको, तथा एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, यानी कि एक का इफेक्ट दूसरे पे पड़ता ही पड़ता है। पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे भूमंडल कहते हैं। ठीक है, पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे भूमंडल कहा जाता है। गैस की परतें जो पृथ्वी के चारों ओर से घेरती है उसे वायुमंडल कहा जाता है, जहाँ ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा दूसरी गैसें पाई जाती है। ये गैसें पाई जाती है, इसके अलावा और भी दूसरी गैसें पाई जाती है ना। ये तो आपने ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये तो मेन गैसेज हैं ही। पृथ्वी के बहुत बड़े भाग जहाँ पर जल पाया जाता है जिसे जलमंडल कहा जाता है। ठीक है, भूमंडल, वायुमंडल और जलमंडल, तो ये हमारे तीन मुख्य घटक हैं, यानी कि मुख्य कंपोनेंट है हमारे एनवायरनमेंट के। जलमंडल में जल की सभी अवस्थाएं जैसे कि बर्फ, जल, जलवाष्प सम्मिलित हैं। ये सारी चीज़ें किसमें आ जाती है? बर्फ की आ जाती है, क्योंकि ये बर्फ के ही एक रूप है। जीवमंडल एक सीमित क्षेत्र है जहाँ स्थल, जल, हवा एक साथ मिलते हैं और ये यहाँ पे सभी प्रकार के जीव पाए जाते हैं। अब आ रहा है हमारा भूमंडल। भूमंडल क्या होता है देखो बच्चों, पहले इसको पढ़ लेते हैं हम लोग। ये हमारे लिए शब्दों की उत्पत्ति जरूरी है, कहीं से क्वेश्चन आ सकता है। ये सारे ग्रीक भाषा के हैं, तो ग्रीक भाषा में लिथास, लिथोस, लोथोस का मतलब है पत्थर, लोथोस का मतलब पत्थर, एटमॉस का मतलब है वाष्प और हुडर का मीन्स है जल और बायोस का अर्थ है जीवन। ये सारे किससे लिए गए? हमारे ग्रीक भाषा से लिए गए, तो इसको आप लोग देख लेंगे।
छोटा से क्वेश्चन है, कहीं से भी आ जाता है कभी कभी माइंड से उड़ जाता है, पर कोई बात नहीं, जब आप सुनोगे, सुनने से चीज़ें देखा है ज़्यादा याद होती है। और और सेकंड, जब आप अपने से कोशिश करते हो तो और चीज़ें ज़्यादा याद होती हैं। अब सबसे पहले हम पढ़ेंगे हमारा भूमंडल। पृथ्वी के ठोस भाग को भूमंडल कहते हैं। यह भूपर्पटी भूपर्पटी मतलब पृथ्वी का ऊपर का हिस्सा, ठीक है, ये पृथ्वी का ऊपर का हिस्सा यहाँ पे चट्टानों और मिट्टी की पतली परतों से बना होता है, जिसमें जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। पृथ्वी की सतह को दो मुख्य भागों में बांटा गया है। कैसे? बड़े स्थलीय भूभाग को महाद्वीपों के नाम से जाना जाता है तथा बड़े जलाशयों को महासागरीय के नाम, बेसिन के नाम से जाना जाता है। विश्व के सभी महासागर आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। विश्व के मानचित्र में इसको देखिए, क्या आप सभी स्थलीय भूभाग एक दूसरे में जुड़े हुए हैं? हाँ, जुड़े हुए हैं, बिल्कुल। आप मैप देखेंगे तो इसमें आपको सब कुछ जुड़ा हुआ नजर आएगा। समुद्र जल तल, समुद्र जल का तल भी सब जगह समान होता है। स्थल की ऊंचाई को समुद्र तल से नापा जाता है, जिसे शून्य माना जाता है। ये हमारी समुद्र तल है, यहाँ से किसी भी चीज़ की ऊंचाई को नापा जाता है, इसको शून्य माना जाता है और फिर इसे नापते हुए हम चले जाते हैं, जो मीटर किलोमीटर में आ जाता है। चलिए, ये है हमारा वर्ल्ड मैप जिसमें हमारे ओशियंस और कॉन्टिनेंट्स हैं। तो इसको देखने के लिए हमें थोड़ा सा इसको मूविंग करना पड़ेगा। चलिए, तो हाँ, ये हमारा एशिया, यूरोप, अफ्रीका, दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका और Antarctica, Australia. There are seven, one two three four five six seven, one two three four five six seven, okay. और हमारे ये तो कॉन्टिनेंट्स हो गए, महाद्वीप हो गए और महासागर। तो प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, दक्षिणी महासागर, अटलांटिक और आर्कटिक महासागर। तो पांच हमारे महाद्वीप, सॉरी पांच तो हमारे महासागर और सात हमारे महाद्वीप। चलते हैं हम आगे की तरफ।
विश्व का सबसे ऊँचा शिखर माउंट एवरेस्ट, जिसके समुद्र तल से ऊंचाई है 8848 मीटर। ये विश्व का सबसे बड़ा माउंट एवरेस्ट है, यानी कि वर्ल्ड का हाईएस्ट माउंटेन कौन है? Mount Everest. विश्व का सबसे गहरा भाग प्रशांत महासागर का मैरियाना गर्त है, जिसको आप मैरियाना ट्रंच भी बोलते हो। इसकी गहराई ग्यारह हजार बाईस मीटर है। ठीक है, आप एवरेस्ट की भी सबसे पहले तो ये पता चल जाएगा आपको कि विश्व का सबसे ऊँचा पर्वत कौन सा है, तो माउंट एवरेस्ट बोल दोगे। समुद्र तल से ऊंचाई पूछेगा तो आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस बोल दोगे। और सबसे गहरा जो गर्त है यानी ट्रंच है वो कौन सा है? मेरियाना ट्रंच है, प्रशांत महासागर में है और इसकी जो गहराई है वो ग्यारह हज़ार बाईस मीटर है। अब आते हैं हम महाद्वीप पे। महाद्वीप हमारे कितने हैं? सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं। और क्या आप जानते हैं, इसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं। इसको देखिए, न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी तथा भारत के तेंजिंग नोर्गे शेरपा 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को पृथ्वी के सबसे ऊँचे माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति थे ये दोनों। ठीक है, एक तो हमारे भारत के तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी। उसके बाद जापान की महिला जो जो विश्व की पहली महिला है, जिनका नाम है जुंको ताबई, ये 16 मई 1975 को एवरेस्ट पर इन्होंने पहला कदम रखा। ये वर्ड्स, अगर वर्ड का नाम आएगा तो जो जुंको ताबई का नाम आएगा, और अगर इंडियन में आएगा तो बचेंद्र पाल का। ये भारत की पहली महिला थी जिन्होंने 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को एवरेस्ट पर अपना पहला कदम रखा। तो ये बातें भी आपको याद रखनी है। अब हम आते हैं अपने महाद्वीप पे। ठीक है, पृथ्वी पर सात प्रमुख महाद्वीप हैं। कितने? सात, जिसको हम लोगों ने अभी मैप में देख लिया था। यह विस्तृत जलराशि के द्वारा एक दूसरे से अलग अलग हैं, अलग अलग ही थे, देखा था। एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तर अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। और सबसे बड़ा है एशिया, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। एशिया विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। और हम जो इंडियन वाले हैं, इंडिया के लोग हैं, वो भी एशिया का ही एक हिस्सा है, यानी कि हमारा जो कंट्री है वो एशिया में ही है। ये पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल का एक तिहाई भाग में फैला, यानी कि सबसे बड़ा है ये, सबसे बड़ा और एक तिहाई भाग में फैला हुआ है। यह महाद्वीप पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। ये हमारी अर्थ होती है बच्चों, इस तरह से, अब गोल नहीं बन रही, कोई बात नहीं, ठीक है। ये हमारा इसमें टू हाफ्स में हमारा बट गया है, ये ये नॉर्थ हो गया है और ये साउथ हो ये इसको ऐसे कर देते हैं, ये नॉर्थ हो गया है, ये साउथ हो गया है। फिर से समझ लेते हैं।
ठीक है, ये पृथ्वी, ठीक है, इसको टू पार्ट में इधर से डिवाइड किया और ये ऐसे डिवाइड हुआ है, ठीक है। तो ये ऊपर वाला क्या हो गया है, इसको क्या बोलेंगे हम, नॉर्थ हेमिस्फीयर, और इसको बोलेंगे साउथ हेमिस्फीयर। और ये इधर वाला पार्ट है, इसको क्या बोलेंगे हम, ईस्ट बोलेंगे, और इधर वाले पार्ट, पार्ट को वेस्ट बोलेंगे, ठीक है। अब देखो ये क्या कह रहा है, यह महाद्वीप पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। तो ये पूर्वी गोलार्ध हमारा यहाँ पे आ गया, तो यहाँ पे ये एशिया महाद्वीप स्थित है, जो इसे यूरोप, सॉरी, एशिया के पश्चिम में यूराल पर्वत है। ये एशिया का पश्चिम एरिया यहाँ आ गया, यहाँ पे यूराल पर्वत है जो इसको यूरोप से अलग करता है। यूरोप और एशिया जब मिल जाते हैं, उनके जो भाग हैं वो आपस में मिल जाते हैं, तो उसको यूरेशिया कहा जाता है। उसके बाद है यूरोप, एशिया से बहुत छोटा है। यह महाद्वीप एशिया के पश्चिम में स्थित है। अब ये हमारा एशिया था यहाँ पे, और यहाँ पे ही हमारा यूरोप था, तो ये कौन सा डायरेक्शन हो गया, पश्चिम में, ठीक है। आर्कटिक वृत्त इससे होके गुजरता है। यह तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है। मैप देखोगे तो आपको यहाँ पे महासागर दिखाई देगा। अब है अफ्रीका, विश्व, अफ्रीका एशिया के बाद विश्व का दूसरा बड़ा महाद्वीप है। पहला बड़ा महाद्वीप कौन सा हुआ आपका, एशिया, और दूस-, फिर उसके बाद दूसरा बड़ा महाद्वीप आपका हो गया अफ्रीका। अफ्रीका एशिया के बाद विश्व का दूसरा बड़ा महाद्वीप है। विषुवत वृत्त या जीरो डिग्री अक्षांश इस महाद्वीप के लगभग मध्य भाग से होके गुजरती है। अब ये भी आप देखेंगे, ये हमारा था ना इस तरह से, तो अफ्रीका यहाँ पे इसी यहाँ पे आपका अफ्रीका है, तो ये जीरो डिग्री अक्षांश यानी कि हमारा इक्वाटर यहीं से पास होता है अफ्रीका कॉन्टिनेंट से। यह एक ऐसा महाद्वीप है जिसमें से होकर तीनों रेखाएं गुजरती है, कर्क, विषुवत और मकर, ये तीनों रेखाएं अफ्रीका से होके गुजरती हैं। ये इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। ये आ सकता है कि ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है कि जिनसे तीनों रेखाएं पास होती हैं या उससे गुजरती हैं, है ना। तो तीनों रेखाएं कौन सी, कर्क, विषुवत और मकर रेखा, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट से होके गुजरती हैं। सहारा का रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है जो कि अफ्रीका में। अगर पूछा जाए सहारा रेगिस्तान कहाँ है, तो सहारा रेगिस्तान अफ्रीका में है। यह महाद्वीप चारों तरफ से समुद्र और महासागरों से घिरा हुआ है। मैप में हमने देखा है इसे। विश्व की सबसे लंबी नदी नील अफ्रीका से होकर गुजरती है। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील। और नील कहाँ से गुजरती है? हमारी अफ्रीका से। अब इसके बाद आता है हमारा उत्तर अमेरिका। विश्व का तीसरे बड़ा महाद्वीप अमेरिका है। सबसे पहला कौन सा था? एशिया था। उसके बाद आ गया हमारा अफ्रीका और फिर आगे हमारा उत्तर अमेरिका। ये आपका क्या एरिया वाइज हो रहा है जो बताया जा रहा है। यह दक्षिणी अमेरिका के सक्रिय स्थल से जुड़ा है, जिसे पनामा स्थल संधि कहते हैं। अभी आपको देखिए नीचे आप देखने को मिलेगा आपको पनामा स्थल संधि, ठीक है। ये उत्तर अमेरिका और ये दक्षिणी अमेरिका और ये एक स्थल भाग से जुड़ा हुआ है, सकरा भाग, जिसको स्थल संधि कहते हैं, ठीक है। अब देख लीजिए स्थल संधि क्या होती है। स्थल संधि स्थल का एक सकरा भाग जो दो बड़े स्थलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है, इसको स्थल संधि कहते हैं। और जल संधि क्या होता है? जल संधि पानी का सकरा भाग होता है जो दो बड़ी जलराशि जैसे समुद्र और महासागर को आपस में जोड़ता है, जैसे हमारा श्रीलंका और भारत के बीच में है ये एक जल संधि। यह महाद्वीप पूरी तरह से उत्तरी एवं पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। यह महाद्वीप तीन महासागरों से घिरा है, ठीक है। अभी हमारा ये महाद्वीप है उत्तर अमेरिका, ये तीन महासागरों से घिरा है, इधर नीचे और यहाँ पे। अभी कह रहे हैं ना महासागरों के नाम बता सकते हैं, हाँ यस आप बता सकते हैं, आप देख के बिल्कुल सबको सही से बता सकते हैं। अब हमारा आ गया है दक्षिणी अमेरिका। दक्षिणी अमेरिका एकदम कहाँ है? दक्षिणी गोलार्ध में है, एकदम नीचे है ये साउथ की तरफ, तो ये दक्षिणी गोलार्ध में है। इसके पूरब और पश्चिम में दो महासागर हैं यहाँ पे, और पूरब और पूरब और पश्चिम में दोनों में महासागर हैं। और विश्व की सबसे बड़ी जो लंबी पर्वत श्रृंखला है, एंडीज पर्वत श्रृंखला, वो हमारा दक्षिण अमेरिका में है। इसको देखिएगा, दक्षिण अमेरिका में। दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन बहती है। देखो एक बड़ी होती है, एक लंबी होती है, तो लंबी नदी कौन सी है? नील है। और बड़ी नदी कौन सी? अमेजन है। जो नील नदी है वो अफ्रीका अफ्रीका में है और जो अमेजन है वो दक्षिणी अमेरिका में है। तो इसको भी आप कंफ्यूज मत होइएगा, ध्यान रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है जो कि पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और चारों तरफ से महासागरों समुद्र से घिरा हुआ है। इसे द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये चारों तरफ से किससे घिरा है? महासागरों और समुद्रों से घिरा है। अगर हमको इस पर जाना होगा तो महासागर समुद्र से जाना होगा या फिर आप फ्लाइट से जाइए। अब आगे हमारा अंटार्कटिका, यह बहुत बड़ा महाद्वीप है जो कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। दक्षिण ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य स्थित है। चूंकि दक्षिण ध्रुव क्षेत्र में ये स्थित है तो यहाँ पे तो हमेशा क्या रहेगा? बर्फ ही लगेगी, क्योंकि सूरज की रोशनी यहाँ तक पहुँच नहीं पाती। ये आप लोगों ने उस पर जब हमारी पृथ्वी पढ़ा था, सौरमंडल में हमारी पृथ्वी, वहाँ पे भी हमने देखा था कि जो दक्षिणी ध्रुव होते हैं वहाँ पे उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पे सूर्य की किरणें प्रॉपर नहीं आती है, तो वहाँ पे हमेशा बर्फ रहती है। तो अब इंसान रहेंगे कैसे, नहीं रह पाएंगे ना वहाँ पे। तो इसलिए कहा गया कि यहाँ पे तो कोई रहता ही नहीं है, इसलिए यहाँ किसी प्रकार का स्थायी मानव निवास नहीं है। हाँ, बहुत से देशों के शोध केंद्र यहाँ पे स्थित है। भारत का भी शोध के संस्थान है जिसको हम मैत्री और दक्षिणी गंगोत्री के नाम से जानते हैं। तो ये था हमारा बच्चों भूमंडल, जिसको कॉन्टिनेंट और ओशियंस में डिवाइड किया गया था। अब हमारा जलमंडल जिसको आप हाइड्रोस्फीयर कहते हैं, ठीक है? चलिए हाइड्रोस्फीयर के बारे में पढ़ लेते हैं। पृथ्वी को नीला ग्रह भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है बच्चों? क्योंकि पृथ्वी का 71 परसेंट जो भाग है वो जल से तथा 29 परसेंट जो भाग है वो स्थल है, ठीक है? तो 71 ज़्यादा हुआ, इसलिए हमारा ये ग्रह नीला नीला दिखाई देता है। जलमंडल में जल के सभी रूप उपस्थित हैं, जैसे कि नदियाँ, झीलें, हिम नदियाँ, भूमिगत जल, वायुमंडल की वाष्प, ये सारी किस्में आती है, ये जलमंडल में आती है। पृथ्वी पर पाए जाने वाले 71 प्रतिशत से अधिक भाग महासागरों में पाया जाता है और वह इतना अधिक खारा होता है कि हम्म मानव के उपयोग में नहीं आ सकता। खारा पानी कैसे काम में लेंगे? शेष जल का बहुत बड़ा जो भाग है वो बर्फ़ की परतों और हिम नदियों के और भूमिगत जल के रूप में पाया जाता है। जल का बहुत कम भाग ही अलवण होता है, यानी कि वो खारा नहीं होता है, जो हम लोग यूज़ करते हैं। और यही कारण है कि नीले ग्रह में इतने पानी होने के बावजूद भी हमें पानी की कमी है, क्योंकि समुद्र का पानी तो खारा होता है। अब आते हैं हम महासागर में, क्योंकि महासागर हमारे जलमंडल का एक रूप है। महासागर जलमंडल के प्रमुख भाग हैं जो आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, जिसको हम लोग मैप में देख चुके थे। महासागर जल हमेशा गतिशील रहता है। तरंगे, ज्वार बाटा तथा सागरीय धाराएँ महासागरीय जल की तीन प्रमुख गतियाँ हैं, इसको हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, ये चैप्टर है आपका, इसको आगे पढ़ेंगे। तरंगे, ज्वार बाटा तथा महासागरीय धाराएँ महासागरीय जल की तीन प्रमुख गतियाँ हैं। बड़े से छोटे आकार के आधार पर, बड़े से छोटे, ध्यान रखिएगा, बड़े से छोटे आकार पर आरोही क्रम में लगा रहे हैं इसको, ठीक है। सबसे बड़ा प्रशांत महासागर, फिर अटलांटिक, फिर हिंद, फिर दक्षिण, फिर आर्कटिक महासागर है, ठीक है। ये पांच आपके महासागर हैं, इसको आपको ध्यान देना है, एरिया वाइज ही आपका है। अब आ रहा है सबसे पहले हमारा प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर के बारे में हम देखेंगे। प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है, which is the largest ocean. तो आप किसको लिखेंगे? प्रशांत महासागर। यह पृथ्वी की एक तिहाई भाग पर फैला है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर में स्थित है। ये हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके थे। प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है, है ना, गोल है। इस तरह से जब ऐसे देखेंगे ना, जब पृथ्वी ऐसी है ना, तो यहाँ भी है, यहाँ भी, वो तो हम इंडिया का जो मैप है उसमें देखेंगे, लेकिन पृथ्वी गोल है तो ये सागर भी कैसा हुआ है, गोल ऐसे घुमा हुआ है वो। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर तथा दक्षिणी अमेरिका इसके चारों ओर स्थित है। प्रशांत महासागर के चारों इन द्वीपों का पता लगाइए। चलिए अब देख लेंगे। अब उसके बाद आ रहा है हमारा अटलांटिक महासागर। कौन सा? अटलांटिक महासागर। ये विश्व का दूसरा बड़ा महाद्वीप है। ये विश्व का दूसरा बड़ा महाद्वीप है।
यह अंग्रेज़ी के, अंग्रेज़ी भाषा के एस आकार का है। ये देखिए, इसको एस, ऐसे ऐसे करके ऐसे करके, ऐसे। तो ये बोला कि अंग्रेज़ी के, अंग्रेज़ी भाषा के एस आकार का है है ना? इसके पश्चिम किनारे किनारे पर उत्तर तथा दक्षिण अमेरिका है। इसके कौन से? पश्चिमी किनारे पर। ठीक है, पश्चिमी किनारा ये हो गया। जब आप देखेंगे ना तो ये ये पश्चिम हो गया तो मतलब यहाँ पे और यहाँ पे कौन कौन सा बोल रहा है? उत्तर और दक्षिणी अमेरिका यहाँ पे है तो पश्चिमी भाग में हो गया। तथा पूर्वी किनारे पर यूरोप और अफ्रीका है। और पूर्वी किनारे यहाँ पे हो गया तो यहाँ पे यूरोप और अफ्रीका हो जाएगा, ठीक है। अटलांटिक महासागर की तट की रेखा बहुत अधिक दंतुरित है। दंतुरित मतलब दांत की जैसे है। और दांत की जैसे कैसे है देखिए, ये ऐसा आकार का हो गया, है ना। अब इसको देखिए, ये ऐसे ऐसे दे जा रहा है ना, ऐसे, ये देखिए, तो इसकी रेखाएँ बोला दंतुरित है। दंतुरित मतलब दांत की जैसे है, ये ऐसे जैसे दांत होते हैं ना, उसकी जैसे है। यह अनियमित तथा दंतुरित तट रेखा प्राकृतिक पोषताओं पोताश्रों और पत्तनों के लिए आदर्श स्थिति है, जो बंदरगाह वगैरह रहते हैं ना, उसके लिए सही है। व्यापार की दृष्टि से ये सबसे व्यस्त महासागर है, बिजिएस्ट है। अटलांटिक क्या है? बिजिएस्ट है, क्योंकि यहाँ पे बंदरगाह बहुत सारे और जहाँ से सामान लाया और ले जाया जाता है। इसके बाद आते हैं हम हिंद महासागर पे, ठीक है। हिंद महासागर एक ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी के देश के नाम पर पड़ा, यानी भारत के नाम पर रखा गया। जो हिंद महासागर है उसका नाम हमारे देश भारत के नाम पर रखा गया। ये हमारे लिए बहुत ही प्राउडफुल बात है कि हाँ, ये हमारे देश के नाम पे किसी महासागर का नाम डिक्लेयर हो गया। यह महासागर लगभग त्रिभुजाकार है। इसके उत्तर में एशिया, पश्चिम में अफ्रीका और पूर्व में ऑस्ट्रेलिया है। मैप में हमने देख लिया था इसको। अब आ रहा है हमारा दक्षिणी महासागर। दक्षिणी महासागर जो कि नीचे की तरफ है। दक्षिणी महासागर अंटार्कटिका महाद्वीप के चारों ओर से घेरता है। यह अंटार्कटिका महाद्वीप से उत्तर की ओर 60 डिग्री और दक्षिण अक्षांश पर फैला हुआ है। उसके बाद आता है हमारा आर्कटिक महासागर। ये उत्तरी ध्रुव वृत्त में स्थित है। उत्तर ध्रुव के चारों ओर फैला हुआ है और प्रशांत महासागर के छिलछिले जल वाले सक्रिय भाग से थोड़ा सा जुड़ा हुआ है, जिसे बैरिक जलसंधि कहा जाता है। इसको आप देखेंगे। ये उत्तर अमेरिका के उत्तरी तटों एवं यूरेशिया से घिरा हुआ है। अब ये आ गया हमारा वायुमंडल। अभी तक हमने क्या पढ़ा? लिथोस्फेयर पढ़ लिया है, हाइड्रोस्फेयर पढ़ लिया। अब हम चलते हैं एटमॉस्फेयर की ओर।
हमारी पृथ्वी चारों ओर से गैस की एक परत से घिरी हुई है। हम लोग सभी जानते हैं जिसे वायुमंडल कहा जाता है। ये हमारा पूरा वायुमंडल है जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है। वायु की यह पतली परत इस ग्रह का महत्वपूर्ण एवं अटूट भाग है। यह हमें ऐसी वायु प्रदान करता है जिससे हम सांस लेते हैं और आप सबको पता है सांस लेने के लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए। ये वायुमंडल हमें सूर्य की कुछ हानिकारक विकिरणों से भी बचाता है। कौन सी? ओजोन से। वायुमंडल 1600 मीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। कितना फैला हुआ है? ये पूरा कितना फैला हुआ है? 1600 मीटर की। वायुमंडल को उसके घटकों, तापमान और अन्य के आधार पर पाँच परतों में बांटा गया है। कितनी परतों में? पाँच परतों में। पृथ्वी की सतह को शुरू करते हैं कहाँ से? क्षोभ मंडल से, समताप मंडल, फिर बीच में मध्य मंडल, फिर आयन मंडल और फिर बाह्य मंडल, मतलब बाहर का मंडल। तो ये पाँच परतें इनको डिवाइड किया गया है। अब सबसे पहले देखेंगे वायुमंडल मुख्यतः ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन से बना है, ठीक है। ये दो गैसें तो है ही, उसके बाद दूसरी गैसें हैं जो कि साफ और शुष्क हवा का 99 प्रतिशत भाग है। आयतन के अनुसार नाइट्रोजन 78 पर परसेंट है और ऑक्सीजन 21 परसेंट है और दूसरी गैसें जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, ऑर्गन, इन सब की मात्रा एक प्रतिशत है। ऑक्सीजन सांस लेने के लिए आवश्यक है, जबकि नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। ये दोनों ही जो गैसेस हैं ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। कार्बन डाइऑक्साइड यद्यपि बहुत कम मात्रा में है, लेकिन यह पृथ्वी के द्वारा छोड़ी गई ऊष्मा को अवशोषित करती है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है? हमारे यहाँ से जो ऊष्मा, जो गर्मी है, उसको ये ऑब्जर्व कर लेती है, जिससे पृथ्वी गर्म रहती है। ये पौधों की वृद्धि के लिए भी आवश्यक है। यानी गर्मी से क्या बढ़ेंगे? पौधे बढ़ेंगे। नमी जो होती है ना अंदर ज़मीन में, तो गर्मी से गर्मी से पौधे बढ़ते हैं। ऊंचाई के साथ वायुमंडल के घनत्व में भी भिन्नता आती है। यह घनत्व समुद्र तल से सबसे अधिक होता है। यानी कि हम जब किसी, जब बताया ना कि समुद्र तल से ऊंचाई नापी जाती है, जो समुद्र तल से ही पता चलेगा कि ये कैसे हो रहा है। जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं यह तेज़ी से घटता जाता है। जैसा कि आप जानते हैं कि पहाड़ों पर पर्वतारोहियों को हवा के घनत्व की कमी होने के कारण सांस लेने में कठिनाई होती है। यानी कि जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे हवा का दबाव कम होता चला जाएगा और हमें सांस लेने में प्रॉब्लम होगी। इसलिए वो लोग जब जाते हैं अपने साथ गैस की सिलेंडर लेके जाते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं। ठीक है, जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं तो तापमान भी घटता जाता है। वायुमंडल पृथ्वी पर अपना दबाव डालता है और एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग-अलग होता है। कुछ क्षेत्रों में हम अधिक दबाव महसूस करते हैं, जबकि कुछ क्षेत्रों में हम कम।
वायु उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है, ये एक क्वेश्चन आया था। वायु उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है, जिसे वायु गतिशील वायु को पवन कहा जाता है। अब हम आ गए हमारे जीवमंडल यानी कि बायोस्फीयर पे, ठीक है। वायुमंडल से हम आ गए हैं जीवमंडल बायोस्फीयर पे। अभी आपको और वायुमंडल के बारे में आगे नेक्स्ट चैप्टर में बताया जाएगा, हो सकता है कि नेक्स्ट क्लास में। अब पढ़ते हैं हम जीवमंडल। जीवमंडल क्या होता है बच्चों? जीवमंडल स्थल, जल और हवा के बीच का एक सीमित भाग है। यह वह भाग है जहाँ जीवन मौजूद है। यहाँ की यहाँ पे जीवन है हमारा। यहाँ जीवों की बहुत सी प्रजातियाँ हैं जो कि सूक्ष्म जीवों तथा बैक्टीरिया से लेकर बड़े स्तनधारियों के आकार में पाई जाती है। और हम लोग जो मनुष्य हैं, ठीक है, मनुष्य सहित सभी प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे से तथा जीवमंडल से जुड़े हुए हैं। अब जीवमंडल को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है जंतु जगत और दूसरा है पादप जगत। जंतु जगत में हम लोग भी आ जाते हैं। पृथ्वी के ये तीनों परिमंडल आपस में पारस्परिक क्रिया करते हैं तथा एक दूसरे से किसी न किसी रूप में, में प्रभावित करते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, लकड़ी तथा खेती के लिए वनों को काटा जाए तो इससे ढलुआ भाग पर मिट्टी का कटाव तेजी से होने लगता है। इसी प्रकार प्राकृतिक आपदाएँ जैसे भूकंप से पृथ्वी की सतह में परिवर्तन हो जाता है। हाल ही में सुनामी के कारण अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में कुछ भाग पानी में डूब गया है। झीलों तथा नदियों में दूषित पदार्थ प्रवाह होने के कारण उनका जल मानव के इस्तेमाल के लायक नहीं रह गया है। यह जल दूसरे जीवों को भी नुकसान पहुंचा रहा है। पानी क्या हो गया? गंदा हो गया प्रदूषण के कारण। उद्योग, तापीय विद्युत संयंत्रों, गाड़ियों, उत्सर्जी वायु को ये सब क्या करे, प्रदूषित कर रहे हैं। कार्बन डाइऑक्साइड वायु का एक महत्वपूर्ण घटक है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि के कारण पृथ्वी के तापमान में भी वृद्धि हो रही है। ये क्या करता है, उष्मा को अवशोषित करता है। और बहुत ज़्यादा आप देख रहे हैं कि किस तरह से हमारी जो पृथ्वी है वहाँ पे उष्मा जो है बढ़ती ही जा रही, गर्मी बढ़ती ही जा रही है। और जब ये ऑब्जर्व कर रहा है तो हमारे यहाँ भी तापमान में वृद्धि हो रही है। इसे भूमंडलीय तापन कहा जाता है। इसलिए भूमंडल, वायुमंडल और जलमंडल के बीच प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखने के लिए पृथ्वी के संसाधनों के सीमित उपयोग की आवश्यकता है। पृथ्वी में जो हमारे संसाधन हमको दिए गए हैं उसका उपयोग हमें कैसे करना है, सीमित मात्रा में करना है, ठीक है, वेस्ट नहीं करना है, नहीं तो फिर हमारे पास कुछ नहीं बचेगा। पेड़ जो आप लोग काट रहे हो, कटवाए जा रहे हैं, उसको वापस लगाओ। तो ये तो हमारा छोटा सा चैप्टर था। आ, अब इसके बाद जो हमारा न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा उसको हम लोग देखेंगे और इसकी जो डिटेल है वो आगे आप नेक्स्ट जो क्लास है उसकी ज्योग्राफी में पढ़ेंगे, ठीक है। अगर वैसे तो सब समझ में आ ही गया होगा, कोई इतना हार्ड नहीं है चैप्टर ये, क्योंकि आप लोग पढ़ रहे हो और पढ़ा रहे हो तो सारी चीज़ें ईजी है। ठीक है, फिर मिलते हैं, कल मिलेंगे चैप्टर नंबर सिक्स के साथ में। और जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं, आप नोट्स देखते जाएँ, बनाते जाएँ, सुनते जाएँ और जल्दी से जल्दी अपने एग्ज़ाम को क्लियर करें। फिर मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।